हेलो ट्रेडर्स, I wish कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज की पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप tradingview account को लॉगिन कर सकते हो, वो भी केवल कुछ ही देर के अंदर। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई ऑलरेडी tradingview account है, जैसे कि मेरे पास है, यहाँ पे 11 डेज से लॉगिन था, बट अभी इसका ट्रायल खत्म हो चुका है, तो मुझे एक नई आईडी चाहिए और उसको यहाँ पे मैं लगाना चाहता हूँ। कैसे लगाया जाएगा वो समझिएगा। सबसे पहली बात आती है कि आप लोगों को ध्यान देना है कि हमारी तरफ से आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड दिया जाता है, ठीक है। उस यूजर नेम और पासवर्ड को कैसे यूज करते हैं वो समझिए। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ऊपर यहाँ पे राइट साइड में जाऊंगा और यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करूंगा। सेटिंग पे जाने के बाद मुझे पासवर्ड सेगमेंट के अंदर ओपन करना है। यहाँ पे मैं पासवर्ड सेगमेंट है जो, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे आ जाने के बाद ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पे सर्च करना है tradingview डॉट कॉम। इसके पीछे का रीजन मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आपके लैपटॉप में पहले से कोई tradingview account सेव है तो ध्यान रखो tradingview को पता लग जाता है कि ये particular client multiple IDs use कर रहा है। तो इस चीज से बचने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे इसको रिमूव कर देंगे। अभी क्या है, आपका अकाउंट से पासवर्ड जो है यहाँ पे डिलीट हो चुका है। सेकंड स्टेप आपको यहीं से ही क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, आपको हिस्ट्री में जाना है और हिस्ट्री ओपन करनी है। हिस्ट्री ओपन हो जाने के बाद नेक्स्ट स्टेप है, ध्यान रखो ये क्लियर ब्राउजिंग डाटा है, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा एंड ये पेज ओपन हो जाने के बाद हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे बेसिक पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम ऑल टाइम चूज करेंगे और इसको क्लियर ब्राउजिंग डाटा इस पे क्लिक कर देंगे। ध्यान रखो इससे आपके पासवर्ड नहीं जाएंगे। इससे यह है कि आपका लैपटॉप बिल्कुल साफ कह सकते हो कि आप tradingview account को लॉगिन कर सकते हो नई आईडी को। तो इसको क्लियर डाटा कर देते हैं और जैसे ही हमारा यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डाटा होता है तो ध्यान रखो आपका लैपटॉप बिल्कुल सेफ है tradingview account को एंटर करने के लिए। तो अब हम चलते हैं अपने गूगल क्रोम के ऊपर एंड यहाँ पर हम सर्च करेंगे tradingview डॉट कॉम एंड जो फर्स्ट यहाँ पे वेबसाइट है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। राइट साइड में आप देख सकते हो कि आपसे पूछता है साइन इन करने के लिए। आपका जो पहले का पासवर्ड था वो डिलीट हो चुका है, यूजर नेम डिलीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे न्यू पे साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है ईमेल के ऊपर। यहाँ पे ध्यान रखो आपको रिमेंबर मी पे टिक रखना है ताकि आपका जो पासवर्ड है वो आपके गूगल क्रोम के जो ब्राउजर है उसमें सेव हो जाए, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ध्यान देने की बात है, हमारी तरफ से आपको एक यूजर नेम और एक पासवर्ड दिया जाता है। बेसिकली वो सेम सेम ही होता है यूजर नेम और पासवर्ड। अब बात करें वो यूजर नेम पासवर्ड आपके पास आ जाने के बाद आपको वो यहाँ पे फिल करना है। तो मैं अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड यहाँ पे फिल कर लेता हूँ एंड फिल करने के बाद मैं यहाँ पे इसको साइन इन पे क्लिक करता हूँ तो हमारा ये जो है साइन इन हो जाएगा।
होने के बाद ये हमसे पूछेगा सेव पासवर्ड और इसको हमको सेव कर लेना होता है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब आप ध्यान से देखो, आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे लिखा आ रहा है आपने तो Premium account बाय किया है, तो यहाँ पे सेवन डेज क्यों लिखा आ रहा है? आपको हर बार ऐसे ही लिखा आएगा। ये चीज एक नई फीचर ऐड हुआ है इसके अंदर कि हम बाद में भी एक्टिवेट कर सकते हैं। मान लीजिए आज आपने पेमेंट किया, आपने बोला कि मुझे दो दिन बाद अपना अकाउंट ऑन करना है, तो हमारी तरफ से आपका यूजर नेम दे दिया जाएगा, आप उसको जब चाहे तब ऑन कीजिए। इसी तरीके से आप मंथली यूज कर पाएंगे। अब मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पे सेवन डेज फ्री ट्रायल इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप जो होगा यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जिसमें कि ये डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स दिखाएगा। आपको क्या करना है, आपने Premium की पेमेंट की है और आपके लिए जो कार्ड ऐड है वो Premium पे है, तो हम क्या करेंगे, ट्राई फॉर सेवन डेज पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप जो आता है, आपको कोई अपनी पेपल वगैरह कोई कार्ड यूज नहीं करना है। यहाँ पे हमने अपना पेपल अकाउंट ऑलरेडी ऐड किया हुआ है और ओटीपी वगैरह आए हुए हैं। सो, आपको करना क्या है, केवल यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में start seven days trial on कर देना है। तो इतना सा काम करते ही आप देखोगे कि आपका ट्रायल ऑन हो चुका है और जो भी चीजें हैं स्टार्ट चार्ट यहाँ पे क्लिक कीजिए। और बाकी चीजों के लिए कि tradingview को यूज कैसे करना है, क्या-क्या उसके अंदर इंडिकेटर लगा सकते हो, किस तरह से सेटिंग करनी होती है, मैंने ऊपर आई बटन में वीडियो डाली है। I don't think कि वीडियो को लंबा करना कोई प्रॉफिटेबल बात होगी, एक ही चीज को बार-बार बताना, ठीक है। तो आप प्लीज वहां पे जाके देखिए, आपका जो Premium account है आप यहाँ पे जाके चेक करोगे तो ये Premium account आपका ऑन हो चुका है। आपको इसी तरह वीकली बेसिस पर, अगर आपने मंथली पेमेंट की है तो आपको वीकली बेसिस पर ये चीज मिलती रहेगी। आपको पुरानी आईडी खत्म करनी है, वहां से हटानी है और आपका नया ट्रायल ऑन हो चुका है। अब आप देखो Premium account आपको ऑन हो चुका है और आपका जो ऑफर है वो सिक्स डेज के अंदर खत्म होने वाला है। आपको सिक्स डेज कंप्लीट होने से पहले ही हमारी टीम की तरफ से आपको आपकी नई यूजर आईडी दे दी जाती है। सेम प्रोसेस दोबारा से आपको दोहराना है। वहां पे आपको पहले सेटिंग पे जाना है ऊपर, देन हिस्ट्री डिलीट करनी है। हिस्ट्री डिलीट करने के बाद tradingview डॉट कॉम पे जाना है, वहां पे tradingview डॉट कॉम की वेबसाइट पर साइन इन पे क्लिक करना है और यूजर नेम फिल करना है और पासवर्ड फिल करना है जो हमारी तरफ से आपको मेल में दिया जाता है, और उसको रिमेंबर मी पे क्लिक करके सेव कर लेना है। बस इतना सा प्रोसेस कंप्लीट करना है। बाकी चीजें कि कैसे इसको यूज करना है वो आई बटन में वीडियो है, प्लीज वहां से देखो। I wish कि आपको मैंने एक वीडियो के अंदर अच्छे समझा दिया होगा कि हमारी तरफ से जो tradingview आईडी आपको दी जाती है उसको आप किस तरीके से यूज कर सकते हो। और आपको हम लोग जो आईडी देते हैं वो Premium आईडी देते हैं, आपको प्रो या प्रो प्लस नहीं मिलती है, ठीक है। सो इसी के साथ वीडियो बंद करता हूं। I wish कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो प्लीज एक लाइक जरूर करना ताकि मुझे पता लगे कि जो मैं बात बताना चाहता था वो आप तक पहुंच पाई है या फिर नहीं पहुंच पाई है। तो इसी के साथ वीडियो बंद करता हूं।